अभी हम लोग एनसीईआरटी का एग्जांपल नंबर 9.4 देखने वाले हैं क्लास 12th physics का। एनसीईआरटी के बुक में जो एग्जांपल का सॉल्यूशन किया गया है इस क्वेश्चन का, वो सॉल्यूशन गलत है। जो मैं सॉल्यूशन आप लोगों को बतलाऊंगा वही सही सॉल्यूशन है, ठीक है, क्योंकि समझ जाओगे आप क्यों गलत है उसमें, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में ऐसा प्रॉब्लम होने के कारण ये क्वेश्चन हो सकता है आपको बोर्ड एग्जाम में तो पूछेगा ही नहीं, ये मेरे तरफ से गारंटी रही आपको। चलो ठीक है, आगे आप बात करो, समझो। तो देखो जैसे कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक कार है जिसका कि साइड व्यू मिरर जो है, जो कि हम लोग जानते हैं कि साइड व्यू जो मिरर होता है वो एक कन्वेक्स मिरर होता है, इसलिए फोकल लेंथ हमारा पॉजिटिव रहेगा, कन्वेक्स मिरर का पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया हुआ है दो मीटर, ठीक है। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर जब दो मीटर है तो उसका क्या कहते हैं, फोकल लेंथ कितना हो जाएगा, फोकल लेंथ बराबर होता है radius of curvature by two, two से डिवाइड किए तो ये आ गया क्या, फोकल लेंथ एफ बराबर वन। अब एक चीज़ है क्या कि जो वो कन्वेक्स मिरर है, ठीक है, उस कन्वेक्स मिरर से सवाल में क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि ए नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जब यहाँ से 39 मीटर की दूरी पर, यू बराबर 39 मीटर की दूरी पर अगर ऑब्जेक्ट है, कोई आदमी अगर दौड़ते हुए जो आ रहा है, वो आदमी जब यहाँ से 39 मीटर की दूरी पर है, ठीक है, इधर आता हुआ हो रहा है, तब जो इमेज है मेरा, इमेज इसके पीछे बनता है कन्वेक्स मिरर में, तो वो इमेज मेरा कितने रफ्तार से इधर की तरफ आता हुआ दिखेगा, यानी कि वेलोसिटी ऑफ क्या इमेज हमको चाहिए। और जबकि वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट दिया हुआ है कि ऑब्जेक्ट जो है वो इधर मूव कर रहा है कितना से भाई, पाँच मीटर पर सेकंड से। तो जब पाँच मीटर पर सेकंड है तो आप लोग को एक बात मालूम होगा, अगर शायद आपने पढ़ा है कि नहीं मालूम नहीं, मैंने तो आपको पढ़ाया है velocity of image in spherical mirror by M Anwar लिख करके सर्च कर सकते हो, चाहे कोई सा भी यूट्यूबर का आप सर्च करोगे तो आपको ये चीज़ मिलेगा जानकारी कि स्फेरिकल मिरर में जो वेलोसिटी ऑफ इमेज है उसका फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है, माइनस वेल, माइनस ये बताता है कि जिधर ऑब्जेक्ट चल रहा है उसके उल्टा डायरेक्शन में, अगर इधर ऑब्जेक्ट इधर से आ रहा है तो उसके उल्टा डायरेक्शन में, तो माइनस तो सिर्फ डायरेक्शन बताने के लिए है, ठीक है। खैर, तो वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर velocity of object into magnification का स्क्वायर, ये चीज़ फार्मूला है। इसी फार्मूला को लोग ऐसे भी लिखते हैं, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट इंटू क्या कहते हैं माइनस भी बाई यू, इसका स्क्वायर करो, माइनस हो या प्लस हो एक ही बात है, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट इंटू क्या माइनस भी बाई यू करो, या फिर मैग्नीफिकेशन का एक और फार्मूला होता है F by F minus U, magnification का एक और फार्मूला होता है ना F by F minus U, इतना का स्क्वायर कर दो, तब भी आपको वेलोसिटी ऑफ इमेज पता चल जाएगा, ठीक है। तो वेलोसिटी ऑफ इमेज जो होता है वो वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट कितना है, फाइव इंटू, ठीक है, आ, क्या कहते हैं फोकल लेंथ इसका दिया हुआ, फोकल लेंथ है वन divided by one minus minus, अब उसके बाद माइनस यू, यू की बात करें तो यू तो हमारा निगेटिव रहता है ना, तो minus thirty nine minus thirty nine, ठीक है। एनसीईआरटी में आंसर गलत दिया है, ठीक है, बता देते हैं क्यों। पाँच गुना वन बाय वन प्लस क्या बोलते हैं थर्टी नाइन, तो ये हो गया five into one by forty, ठीक है। इतना का ये तो स्क्वायर रहता है, इस पर स्क्वायर है ना, स्क्वायर छूट गया था, ये स्क्वायर होगा तो इसका स्क्वायर, तो five into one by forty into one by forty, तो पाँच अट्ठे चालीस, आठ चौके बत्तीस, वन बाय तीन सौ बीस, इतना मीटर पर सेकेंड। तो जब सवाल क्या पूछा था ए नंबर में, क्या बोल रहा था कि जब क्या बोलते हैं कन्वेक्स मिरर से, वो जो साइड व्यू मिरर है, यानी कि वहाँ से जब अगर उनचालीस मीटर की दूरी पर ऑब्जेक्ट है तब इमेज का वेलोसिटी क्या है, तो इसलिए उनचालीस लेकर के यू का मान हम लोग निकाल लिए। लेकिन एनसीईआरटी में सॉल्यूशन क्या क्या मालूम, उसमें क्या किया कि जब उनचालीस मीटर पर है तब, और जब चौंतीस मीटर पे पहुंच गया तब, उनचालीस से चौंतीस के बीच, यानी एक सेकंड गुजार करके उनचालीस से चौंतीस के बीच का एवरेज स्पीड निकाला है, ठीक है, तो वो गलत किया है, ठीक है, जबकि उनचालीस से चौंतीस का एवरेज स्पीड नहीं पूछ रहा भैया, ठीक है, ये पूछ रहा है कि कितना वेलोसिटी से ये अपेयर होगा इमेज इस तरफ आते हुए, इमेज का वेलोसिटी क्या महसूस होगा किसी भी देखने वाले को, ऑब्जर्वर को। तो जो ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी जितना है, ठीक है, और तो इमेज का वेलोसिटी कितना होगा यदि मिरर से, यानी कि यहाँ से उनचालीस मीटर की दूरी पर ये है तब, एग्जैक्ट उनचालीस पे है तब। लेकिन एनसीईआरटी के सॉल्यूशन में उनचालीस से चौंतीस के बीच क्या औसत स्पीड है वो निकाल के दे दिया, क्योंकि वो गलत है, ठीक है। तो जबकि स्फेरिकल मिरर में, किसी भी स्फेरिकल मिरर में वेलोसिटी ऑफ इमेज का ये फार्मूला होता है, velocity of object into magnification का स्क्वायर, और मैग्निफिकेशन का फार्मूला हम लोग ये भी जानते हैं, ये भी जानते हैं, F by F minus U भी जानते हैं, तो ये सारा चीज़ दिया हुआ था तो वही बैठा के निकाल लिए, तो ये सही आंसर है। एनसीईआरटी में जो दिया वो गलत आंसर है, उसमें दो सौ अस्सी दे दिया ना, वन बाई टू एट्टी, वो गलत है, ठीक है, ध्यान में रखना आप। अच्छा अच्छा क्या होता है, अगर आप टीचर लोग से अगर बात करोगे पूछोगे तो सोल्यूशन आपको यही बताएंगे वो लोग, ठीक है। चाहे कोई सा भी ये सब फार्मूला के बारे में आप देखोगे तो बड़े बड़े यूट्यूबर लोग का और लोग का भी आप देखोगे तो सब लोग यही सोल्यूशन करते हैं, ठीक है, हम लोग भी यही पढ़ाते हैं। अब बी नंबर में जो है, बी नंबर में ये पूछा है कि उनचालीस के बजाय अगर यही ऑब्जेक्ट जो यही आदमी जो है उनतीस मीटर की दूरी पर हो, उनतीस सॉरी उनतीस मीटर की दूरी पर हो, तब इमेज का रफ्तार क्या दिखेगा, ठीक है। तो उनतीस मीटर की दूरी पर हो तो वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर क्या हो जाता है, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट इंटू क्या बोलते हैं ये मैग्निफिकेशन के जगह पे F by F minus U, वही सेम चीज़ करना है, है ना। तो वेलोसिटी ऑफ इमेज तब दिखेगा क्या इतना, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट यानी कि ये जो आ रहा है ये हमेशा पाँच से ही आ रहा है, तो फोकल लेंथ है वन, तो वन माइनस क्या बोलते हैं माइनस यू के जगह पे अब उनचालीस के जगह क्या कर दिया है उनतीस न इतना का स्क्वायर, तो पाँच इंटू वन बाई ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो उनतीस एक तीस, तो वन बाई थर्टी है, टोटल का स्क्वायर है ना, तो वन बाई थर्टी इंटू क्या, ये टोटल का स्क्वायर है तो वन बाई थर्टी गुना वन बाई थर्टी कर दिए तो पाँच छः तीस, छः तिया अठारह, एक सौ, छः तिया अठारह, एक सौ अस्सी, तो वेलोसिटी ऑफ इमेज हो गया कितना, एक सौ वन बाई एक सौ अस्सी मीटर पर सेकेंड। सी नंबर में क्या आते हैं, जब यही आ, क्या आते हैं उनतीस उनतीस के बजाय यही कितना डिस्टेंस पे हो, उन्नीस पर हो तब, तो तब वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर, चूँकि velocity of object into F by F minus U का होल स्क्वायर, यही ना। अब वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर क्या, वेलोसिटी ऑफ, अब तो आप समझ गए, पाँच into one by one minus minus U के जगह पे क्या, आ, एक बार थर्टी नाइन ले लिया था, एक बार ट्वेंटी नाइन आए, एक बार इसमें क्या है नाइनटीन, ठीक है। तो होल स्क्वायर करोगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो उन्नीस और एक बीस, तो five into one by twenty उसी का क्या होल स्क्वायर, तो five into one by twenty into one by twenty पंचों के बीस, चार दुना आठ, यानी कि वन बाय अस्सी, इतना मीटर पर सेकंड। ये सही सोल्यूशन है, उसमें जो दिया वो गलत है, ठीक है। डी अब क्या आते हैं इसमें वेलोसिटी ऑफ इमेज इस बार 19 था ना, तो अगला बार में 9 मीटर की दूरी पे है तब, तो बस इसमें डी नंबर में क्या करना है, जहाँ क्या आते थर्टी नाइन ली रखे थे, एक बार क्या आते हैं नाइन ट्वेंटी नाइन रखे, एक बार नाइनटीन रखे, तो अब इस बार बस क्या नाइन रख देना है, आप तो समझदार हो ही। तो वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट है, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट तो पाँच का पाँच रह गया, और वन बाय फोकल लेंथ के जगह पे वन, फिर फोकल लेंथ के जगह पे क्या one minus minus U, U के जगह पे क्या अब नाइन, इतना का क्या करना है स्क्वायर करना है, तो five into one by minus minus plus, तो नौ एक दस, दस का स्क्वायर, तो one by ten into one by ten, तो पाँच दूना दस, दो दही के ये क्या बीस, तो वन बाई ट्वेंटी इतना मीटर पर सेकेंड, ये आंसर हो गया हर बार का, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक है। ये सही सॉल्यूशन है, ठंडा दिमाग से आप सोचना, अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो अपने ऑफलाइन टीचर से भी संपर्क कर सकते हैं, अच्छे तरीके से वो एग्री कर जाएंगे, ठीक है। फिर बाय बाय, बेस्ट ऑफ लक। अपना कमेंट में ज़रूर राय देना इस क्वेश्चन को लेकर के। Bye bye.